Hello friends, Disney Hotstar पर Kajol की नई web series रिलीज़ हो गई है। ये web series American drama The Good Wife की hindi रीमेक है। सीरीज़ की शुरुआत होती है जज राजीव सेन गुप्ता पर घूस के तौर पर सेक्सुअल फेवर लेने के इल्ज़ाम के साथ। राजीव सेन गुप्ता नियोनिका यानी Kajol के पति हैं। उनकी सारी प्रॉपर्टी, बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाते हैं। ऐसे में नियोनिका सेन गुप्ता और उनकी दो बेटियों अनन्या और अनायरा बेघर हो जाती हैं। फिर शुरू होता है ज़िंदगी की जंग और अपने बच्चों की फ़ीस भरने के लिए एक बार फिर से नियोनिका को अपने दोस्त की फर्म में बतौर जूनियर लॉयर काम करना पड़ता है। इस दौरान दिखाया गया है कि किस तरह मीडिया अपनी ही तरह केस को बार-बार न्यूज़ चैनल पर दिखाकर अपना ही Trial शुरू कर देती है। ऐसे में नियोनिका और उसके बच्चों को लोगों के ताने, रिजेक्शंस और मीम्स काफ़ी कुछ झेलना पड़ता है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब खुद राजीव सेन गुप्ता का वकील बिक जाता है और सवाल आता है कि क्या नियोनिका अपने पति के का साथ देते हुए उसे बचा पाएगी। इसके लिए आपको आठ एपिसोड की सीरीज़ देखनी पड़ेगी। सीरीज़ The Trial की कहानी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। नियोनिका यानी Kajol ने भी अपने किरदार के साथ पूरा इंसाफ किया है, लेकिन Kajol के इमोशंस थोड़े गायब हैं इसमें। हाँ, Kajol के डायलॉग काफ़ी दमदार हैं और Kajol से भी ज़्यादा दमदार कुंद्रा सेठ के डायलॉग्स हैं। ज़्यादा स्क्रीन टाइम Kajol को दिया गया है। पूरी स्टोरी कोर्ट के आसपास घूमती है, लेकिन कोर्ट रूम ड्रामा इसमें कम दिखाया गया है। अब सवाल आता है कि आपको आठ घंटे की ये web series देखनी चाहिए या नहीं। तो इसका जवाब है कि हाँ, देखनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है आपको भी कभी धोखा मिला हो तो आप इसको देखकर थोड़ी हिम्मत मिल जाएगी आपको। और दूसरा, आजकल जो टीवी न्यूज़ में अपनी कहानी बनाकर दूसरों के केस सॉल्व करने की न्यूज़ एंकर की असलियत भी आपको पता चल जाएगी। और कुछ नहीं तो एक बेहतरीन अदाकारा Kajol, Jisshu Sengupta, Alyy Khan, Sheeba Chaddha, कुंद्रा सेठ की अच्छी एक्टिंग देखने को तो मिल ही जाएगी। पता नहीं अक्सर ऐसा क्यों होता है, जब हम किसी इंसान से बहुत प्यार करते हैं, उस पर बहुत विश्वास करते हैं और फिर वही इंसान हमें ज़िंदगी में धोखा देता है। शायद इंसान की फितरत है बदल जाना। कुछ सस्पेंस सीरीज़ में बाकी हैं जिसके लिए आपको दूसरे सीज़न का इंतज़ार तो करना ही पड़ेगा।